नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश की लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज ताजा खबरें लेके आ गया हूं। अगर आप मध्य प्रदेश में रहते हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, मध्य प्रदेश में किसानों को लेकर काफी बड़ी अपडेट आई है। वहीं मध्य प्रदेश में दोस्तों कोरोना वायरस को लेकर काफी बड़ी अपडेट आई है। साथ में दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है सरकारी नौकरी और जॉब को और वैकेंसी को लेकर काफी बड़ी अपडेट लेके आया हूँ। और मध्य प्रदेश के पेट्रोल प्राइस और डीजल प्राइस को लेकर काफी बड़ी अपडेट लेके आया हूँ। साथ में दोस्तों मध्य प्रदेश में भारी ठंड के बीच कई जिलों में दोस्तों भारी ठंड को देखते हुए, शीतलहर को अलर्ट को देखते हुए स्कूलों को बंद किया गया है। तो पूरी अपडेट, सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। अगर आप भी मध्य प्रदेश के किसी भी जिले, गांव या शहर में रहते हैं, यानी पूरे मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद, सिंगरौली, उमरिया, रतलाम, राजगढ़, देवास, छतरपुर, अलीराजपुर, बुरहानपुर, भिंड, सागर, नीमच, दतिया, पन्ना, सीहोर, रीवा, सिवनी समेत किसी भी जिले, गांव या शहर में रहते हैं पूरे मध्य प्रदेश के, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताएं कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले न्यूज की बात की जाए तो जबलपुर में अमेरिका के बाद ऑस्ट्रेलिया वाला कोरोना आया, महिला आर्किटेक्ट पॉजिटिव। जी हाँ दोस्तों, जिले में विदेशियों से कोरोना वायरस आ रहा है और कुछ दिनों पहले अमेरिका से आई एक फैमिली में पॉजिटिव मिली थी। अब ऑस्ट्रेलिया से आई महिला आर्किटेक्ट को दोस्तों जो है कोरोना पॉजिटिव रिपोर्ट आई है। और वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि वो महिला जो है आर्किटेक्ट मुंबई आई है ऑस्ट्रेलिया से और मुंबई से जबलपुर आई थी और वहां पर उनका कोविड टेस्ट हुआ तो वहां पर जो है और वो जो है कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। दोस्तों आपको अभी भी कोरोना से डर लगता है या नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। अगली न्यूज की बात की जाए तो दोस्तों किसानों को गाय भैंस खरीदने के लिए मिलेगी पचास प्रतिशत तक सब्सिडी। दोस्तों केंद्र व राज्य सरकार पशुपालन को बढ़ावा देने के लिए समय समय पर विभिन्न प्रकार की योजनाएं संचालित कर रही है। इस योजनाओं के माध्यम से सरकार किसानों को खेती के साथ साथ पशुपालन करने के लिए प्रोत्साहित कर रही है, जिससे किसानों की आय में इजाफा हो सके। और इसी क्रम में मध्य प्रदेश सरकार राज्य में गाय भैंस पालन पर जो है अलग अलग योजनाओं पर सब्सिडी लाभ प्रदान कर रही है। राष्ट्रीय गोकुल मिशन योजना के तहत भारत सरकार के मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्रालय के अधीन पशुपालन और डेयरी विभाग द्वारा ब्रीड मल्टीप्लीकेशन फॉर्म के निर्माण कराने वाले किसानों को लाभ दिया जाना है। इसके लिए मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में इच्छुक किसानों के आवेदन जो है पत्र आमंत्रित किए गए हैं। अगली न्यूज की बात की जाए तो दोस्तों मध्य प्रदेश में महाराणा प्रताप की जयंती पर रहेगा अवकाश, शिवराज सिंह ने की घोषणा। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री सीएम शिवराज सिंह चौहान ने जो है गुरुवार को महाराणा प्रताप की जयंती पर अवकाश की घोषणा के साथ ही यह भी कहा गया है कि दो हज़ार अठारह की फिल्म पद्मावत आई थी ना, तब काफी आंदोलन हुए थे, उसके मामले में जितने भी कर जो है दर्ज मामले यानी जितने भी केस है वो वापस लिए जाएंगे। अगली न्यूज की बात की जाए तो दोस्तों केंद्र में सरकार बनी तो ओबीसी वर्ग का आरक्षण लागू करवाएंगे, कमलनाथ ने किया वादा। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव से भले ही दोस्तों आठ जो है आठ से नौ महीने का शेष समय रह गया है, लेकिन मध्य प्रदेश की सियासत में दावों का वादों का जोर जो है जमकर चल रहा है। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री व पीसीसी चीफ कमलनाथ ने दोस्तों ओबीसी दाव खेला है। कमलनाथ ने सतना में अन्य पिछड़ा वर्ग के सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि मैं वचन देता हूं, जब भी हमारी केंद्र में सरकार आएगी तब हम संविधान संशोधन यानी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके पिछड़ा वर्ग की सही जनगणना करवाएंगे और पिछड़ा वर्ग को आरक्षण के लाभ में यानी कि रिजर्वेशन देंगे। दोस्तों आपकी क्या राय है कि वापस से जो है केंद्र में जो है कांग्रेस सरकार आ सकती है या नहीं, या फिर आने वाले दोस्तों जो है विधानसभा चुनाव यानी आठ से नौ महीने में जो मध्य प्रदेश में चुनाव होंगे उसमें किसकी सरकार बनेगी, कांग्रेस या फिर दोस्तों बीजेपी की, हमें कमेंट करके जरूर बताना, या अन्य किसी और पार्टी की बनेगी वो भी कमेंट करके जरूर बताना। अगली न्यूज़ की बात की जाए तो दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है यहाँ पर सरकारी नौकरी को लेकर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में सरकार की सरकारी नौकरी की बाढ़ है। एमपीपीएबी और दोस्तों एमपीपीएससी से जारी किया अड़तालीस भर्तियों के नोटिफिकेशन। तो आप सभी को बता दोस्तों मध्य प्रदेश में एमपीपीएससी की जो है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने राज्य में विभिन्न पदों के लिए भर्ती की राज्य सेवा परीक्षा दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन निकाला है। दस जनवरी दो हज़ार तेईस से ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, अंतिम तारीख नौ फरवरी है। वह दोस्तों एमपी राज्य में वन सेवा परीक्षा की जो है अभ्यर्थी दस जनवरी दो हज़ार तेईस को ऑनलाइन कर सकते हैं। एमपी राज्य इंजीनियरिंग सेवा की जो है सोलह जनवरी से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एमपी मेडिकल ऑफिसर की परीक्षा दोस्तों अभ्यर्थी बीस जनवरी से ऑनलाइन कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर फूड एनालिस्ट एवं ड्रग एनालिस्ट भर्ती भी आ रही है, पंद्रह जनवरी से आवेदन कर सकते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर बायोकेमिस्ट्री भर्ती आवेदन प्रक्रिया पंद्रह फरवरी से, असिस्टेंट प्रोफेसर बॉटनी भर्ती की आवेदन प्रक्रिया पंद्रह से है। तो काफी ज्यादा भर्तियां निकली है, तो जल्दी से आप आवेदन कर सकते हैं। अगली न्यूज की बात की जाए तो दोस्तों वो सोने और चांदी को लेकर आ रही है। बताया जा रहा है कि रोजाना जो है रोजाना सोने और चांदी की कीमतों में कुछ ना कुछ बदलाव हो रहा है। साल की शुरुआत में बाजार पर निवेशक नजरें टिकाए बैठे हैं। वहीं दोस्तों आम लोग भी सोने और दाम की कमी जो है काफी आने की उम्मीद लगाए बैठे हैं और ऐसे में आज उनके लिए सोना खरीदने का अच्छा मौका है। बैंक बाजार डॉट कॉम के अनुसार आज जो है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में बाईस कैरेट सोने के दाम बावन हजार दो सौ चालीस रुपये प्रति दस ग्राम की कीमत पर है और चौबीस कैरेट सोने का कीमत जो है चौपन हजार आठ सौ चालीस रुपये प्रति दस ग्राम पर मिल रहा है। बताया जा रहा है कि दोस्तों राजधानी भोपाल के सराफा बाजार में जो है काफी ज्यादा जगहों पर बाईस कैरेट सोना बावन हजार तीस के करीब है, तो दस ग्राम पर बिका है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भी लगभग इसी के आसपास ही जो है दाम रहेंगे। वही दोस्तों चांदी की कीमत की बात की जाए तो चांदी की कीमत भी यहाँ पर जो है लगभग पचहत्तर हजार प्रति किलो पर बिक रही है। तो अगर आपको लेना है तो जल्दी से नजदीकी सराफा बाजार में जाकर ले सकते हैं। अगली न्यूज़ की बात की जाए तो दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है पेट्रोल के दाम को लेकर आ रही है। तो सबसे पहले पेट्रोल की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर पिछले चौबीस घंटों के दौरान एक सौ आठ पॉइंट पैंसठ रुपये प्रति लीटर पर जो है पेट्रोल मिला है मध्य प्रदेश के ज़्यादातर जगहों पर। और डीजल की बात की जाए तो तिरानवे पॉइंट नब्बे रुपये यानी कि लगभग चौरानवे रुपये के आसपास रुपये जो है यहाँ पर डीजल बिक रहा है, जो कि दोस्तों बताया जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा जगहों पर सेम टू सेम ही बाकी सब जिलों में ऐसा ही पेट्रोल के और दोस्तों डीजल के दाम देखे गए हैं। आपके यहाँ पर कितना है दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइए, जो मैंने बताया वो सही है या नहीं वो भी कमेंट करके जरूर बताइए। अगली न्यूज़ की बात की जाए तो दोस्तों वो आ रही है मध्य प्रदेश के मौसम को लेकर। मध्य प्रदेश में उत्तरी सर्द हवाओं के कारण पड़ रही कड़ाके की ठंड है, इन जिलों में तीव्र शीतलहर के आसार। तो एमपी में ठंड का कहर लगातार जारी है, जिसके कारण लोगों को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। मध्य प्रदेश में उत्तरी सर्द हवाओं के कारण दोस्तों पड़ रही कड़ाके की ठंड के बीच अगले चौबीस घंटों के दौरान राज्य के उत्तरी हिस्सों में आने वाले चंबल संभाग के जिलों के अलावा तीन और स्थानों पर तीव्र शीतलहर के आसार बन रहे हैं। नए साल के दिन दोस्तों जो है कड़ाके की सर्दी और ठंड का असर भी बना हुआ है। बीते चौबीस घंटों के दौरान भी विभिन्न इलाकों पर दतिया और भिंड में हाड़ कंपाने वाली सर्दी देखने को मिली है। ताजा जानकारी के मुताबिक लगातार दोस्तों ठंड के कारण जो है जान माल का खतरा भी देखने को मिल रहा है, तो कई जगहों पर लगातार मौसम में परिवर्तन हमें देखने को मिल रहा है। ताजा जानकारी के मुताबिक अभी भी दोस्तों मध्य प्रदेश के विभिन्न इलाकों पर जो है मौसम में परिवर्तन है। यहाँ पर दोस्तों जो है कटनी समेत आसपास के इलाकों में काफी ज्यादा मौसम में बदलाव देखने को मिला है।
ताज़ा जानकारी के मुताबिक दोस्तों जबलपुर में भारी ठंड का प्रकोप है और अगले तीन दिनों तक दोस्तों ठंड से बिल्कुल राहत नहीं मिलेगी और जान माल के खतरे वाली ठंड रहेगी। आईएमडी भोपाल के मुताबिक बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे कम न्यूनतम तापमान छतरपुर जिले के नौगांव कस्बे में 0.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया और मौसम विभाग ने बताया कि दतिया का न्यूनतम तापमान 2.5 डिग्री के करीब रहा, खजुराहो का 2.6, गुना में 3 डिग्री, ग्वालियर में 4.2, सागर में 4.6 और दोस्तों बताया जा रहा है कि भोपाल और इंदौर में न्यूनतम तापमान 7.3 और 10.6 के करीब दर्ज किया गया। मौसम विभाग के मुताबिक सतना, दतिया, जबलपुर, सागर और खजुराहो में दोस्तों यहाँ पर घना कोहरा रहा, जबकि ग्वालियर, रीवा में, नौगांव में मध्यम से घना कोहरा छाया रहा। मौसम विभाग के मुताबिक अनेक इलाकों पर ठंड का प्रकोप है, तेज हवाएं चल रही है और अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भी हमें भारी से भारी कहर बर्फाने वाली ठंड से जो है बिल्कुल भी राहत नहीं मिलेगी और ऐसा ही मौसम रहेगा कड़ाके की सर्दी के साथ। वहीं दोस्तों यहाँ पर अलर्ट भी जारी किया गया है कोल्ड वेव को लेकर। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक ग्वालियर, चंबल, संभाग के जिलों के साथ साथ रीवा, जबलपुर और साथ में उमरिया, दमोह, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, नीमच, मंदसौर, रायसेन, भोपाल, झाबुआ, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन और देवास जिलों में शीतल दिन यानी कोल्ड डे रहने को लेकर अलर्ट जारी किया गया मौसम विभाग के द्वारा। चिंता बढ़ी है लोगों की और कई जगहों पर ऐसा ही सिस्टम एक्टिव होगा और पश्चिमी हवा ईरान, इराक से चलेगी और जो कि दोस्तों मध्य प्रदेश के इलाके में प्रवेश करेगी और कई जगहों पर भारी ठंड का प्रकोप काफी अधिक रहेगा। बता दें कि राजधानी भोपाल में जिला कलेक्टर ने आदेश दिया है कि 10 जनवरी तक नर्सरी से 8वीं तक के सभी निजी और सरकारी स्कूलों में छुट्टी की घोषणा की गई है, क्योंकि दोस्तों जो है कई जगहों पर भारी ठंड के कारण जान माल का खतरा भी काफी अधिक जगहों पर देखने को मिला है। ताजा जानकारी के मुताबिक दोस्तों अभी भी इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो भी शीतलहर का प्रकोप लगातार जारी है और ठिठुरन बढ़ रही है और मध्य प्रदेश के अनेक इलाकों पर काफी ज्यादा मौसम में परिवर्तन है। ग्वालियर, सागर, छतरपुर, नरसिंहपुर, सिवनी, उमरिया, रीवा, उज्जैन, रतलाम, इंदौर और भोपाल जिले में कोल्ड डे और विभिन्न इलाकों पर भारी से भारी ठंड का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। ठंडी हवाएं चलने के आसार भी काफी अधिक जताए जा रहे हैं। तो यह था पूरे के पूरे मध्य प्रदेश का मौसम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते कमेंट करके जरूर बताना।